तर्शक्पीन स्वागाच्छ तपाइले तो पेर के आपनी YouTube चैनल मिकसेलिपडेटी निउस मा आजा हमी इस वीडियो मा चर्चा गरने सुम् काटमांडू महानगर पाली काकियें उप मेर सुनीता डंगल को बारे मा चर्चा गरने सुम् इस वीडियो मा वहाकू लाइफस्टाइल, एज, एजुकेशिन, केरियोर, इनकम साथे वहाकू तस्वेन को बारे मा चर्चा गरने सुम् तपेर यदि सुनीता डंगल को फैन हुनुँँँचा गरने सुनीता डंगल को लाइफस्टाइल तरक लागने छूं वहाँ को रेल्नेम रही कशा सुनिता डंगल भनी सुनिता डंगल को डेट ओब बोर्ट रही कशा 16 मेश नाइटीन नाइटीन नाइटी ट्री रा ओईली 22 पोनु सार वहाँ चेई 29 येश पुगी सकनु फई सके गशिन सुनिता डंगल को बर्ट प्लेस फोनु पड़ता वहाँ चे काटमांडु नेपाल महा जन्मीन भाईक थे बनी ओईले हाल करेंट रेशिडेन पनी काटमांडु मैं बसन हुँचे सुनिता डंगल नेशनेल लेटी लेजी नेपली सुनुँच पनी वहाँ को रिलीजन हेंदू रहिक चा सुनिता डंगल प्रफिशन नेवटा, मोडिल, रेडियो जोकी, साथ पॉलिटीशन हुनुँच सुनिता डंगल को फिजिकल स्टेट को बारे मां चर्चा गरने सुम। वहाँको हाइट रहिक चा पाइफीट पर इंच वहाँको वाइट रहिक चा 58 किलोग्राम, आई कोलर रहिक चा ब्लेक, साथ हेर कलर पनी अर्जिनली ब्लेक ने रहिक चा सुनिता डंगल को एजुकेशन कोली फिक्षिन को बारे में प्रनू परदा वहाँको एजुकेशन कोली फिक्षिन रहिक चा मास्टर डिग्री भनी वहाले अपनी स्कूल को परएचे, लक्षमी 6 साधन हायर सेकेंडर स्कूल मा परनू पर्नू पर इक चो थिन। साथ वहाले आफने कोलेश को परायए चे नेपाल मोडिल कोलेश मा पर्णूफाई को थियो आउनुहस अब भाहमी काटमांडू महानगर पालिका के उपमेर सुनीता डंगल को केरियर साथ इस्ट्रागोल समन्धिको बारेमा चर्चा गरने सुम् सुनीता को जन्मचे काटमांडू माँफाई कोतियो वहाले आफनी सकूल रा कोलेस को पराये परे काटमांडू ध misinformation लोरे रहाँ आचे औहले काटमांडू को अपमेर वनुहानच सुनीता को और ले ओईले गरी रहाएको काम तपायले कोती मन परसे ती कमेंट मा परनू नव पिश्यनों हला साथे हजर हेरुलाई एता बालेंस शारायता सुनिता डंगले गरी रहाएको काम कस्तो लागसे दर्शक बिन अने सुनिता डंगलको हभीस बन परदा वाको हभीस रहाएको साथे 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 रहाएको माको नेटोर्ड भर्नु पवर्दा वां सखा जे 35 तू 50 लेक रूपिस एप्रोक्स रही कसा यो धियो काटमांडू महान गरती। उपमेर सुनिता डंगनको लाइफस्टालेबल सौर्ड बाइग्राफी। तौपए लेदे इस बीडियो मुन परे चैनल ला सॉस्क्राइब गरी बीडियो लाइए एक लाइग गर्लू नो पिश्नू खला।